वशीकरण तिलक वो भी अपने थूक, अपने मुंह का लार से वशीकरण प्रयोग पार्ट टू। इससे पहले भी एक वीडियो में डाला था वशीकरण थूक से, और आज इसका पार्ट टू डाल रहा हूँ। बहुत आसान प्रयोग पद्धति, किसी के ऊपर भी आकर्षण और सम्मोहन के लिए ये प्रयोग को, ये पद्धति को आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। कैसे करना है संपूर्ण अनुष्ठान को ध्यान से धैर्यपूर्वक बिना स्किप बिना डाउनलोड किए देखिए, समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। कमेंट में पूछना पड़ेगा मंत्र कहाँ पे है। मंत्र हर समय डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है, जिसको विवरण बॉक्स बोला जाता है। वीडियो के साइड में मोर लिखा है, मोर को दबाइएगा, ओपन हो जाएगा। आशा करता समझ में आया, नहीं समझ समझ में आया तो पूरा वीडियो को जरूर देखें। आज का प्रयोग अनुष्ठान अगर पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, साथ ही बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल कीजिए। चलिए मैं कंटेंट शुरू करता हूँ। जय श्री राम, जय मां मुंडमालिनी। मैं योगी श्री प्रकाशनाथ tantra guru channel पर सभी का स्वागत करता हूँ। विषय अपने थूक से वशीकरण का एक अद्भुत तिलक प्रयोग। ये तिलक से आप सामने वाले व्यक्ति को सम्मोहन और वशीकरण कर सकते हैं। अपने थूक का फायदा बहुत ज्यादा है, आप लोग नहीं जानते। इसके विषय आयुर्वेद में काफी बड़े बड़े चैप्टर हैं, तो आज मैं उस चैप्टर में नहीं जाकर वशीकरण का रिलेटेड ही पॉइंट आप लोगों को बताने की प्रयास कर रहा हूं। तो सर्वप्रथम नीचे दिए हुए मंत्र को आप लोग एक विशेष शुभ तिथि देखकर, जैसे विशेष शुभ तिथि आप लोगों को कृष्ण जन्माष्टमी तिथि, संक्रांति तिथि, विशेष विशेष अमावस्या तिथि, नवरात्रि के समय, दीपावली के समय इत्यादि जो शुभ तिथि साल में चलता है, उस विशेष शुभ तिथि में सर्वप्रथम इस मंत्र को जाप करना है और इस मंत्र को जागृत करना है। मंत्र को कितना जाप करना है, इस मंत्र को आप लोगों को तीन माला यानी कि तीन सौ चौबीस बार आप लोगों को जाप करना है, बिना किसी के नाम लगाए। वहाँ पे फलाने फलाने का दो सब बार उल्लेख होगा, उसमें किसी का नाम लगाने का जरूरत नहीं है। मंत्र में एक जगह में बोल रहा है अमृत टीका, इस मुंह के जो लाड़ा है, लाड़ जो है, जो लाला बोलते हैं बांग्ला में, इसको अमृत माना गया है आयुर्वेद में। इसका फायदा भी अमृत के जैसा ही है, इसलिए इसको अमृत टीका बोला गया है। तो इस टीके को लगाने का नियम क्या है, तो और इसे कैसे किसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, अभी ये पॉइंट को ध्यान से समझिए। सर्वप्रथम एक विशेष दिन में इस मंत्र का तीन माला जाप करके जागृत कर लिए। जागृत करने के बाद अभी आप लोग किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के ऊपर अगर ये प्रयोग करना चाहते हैं तो आप लोगों को उस जगह में फलाने फलाने की जगह में आप लोगों को नाम लगाकर 108 बार मंत्र का फिर से आप लोगों को जाप करना पड़ेगा जब भी आप लोगों को समय मिले, पूर्व दिशा की ओर मुंह करके धूप दीप जलाकर। ठीक, अभी मंत्र जाप हो जाने के बाद बाएं हाथ में अपना थूक ले और फिर से उस मंत्र को 28 बार जाप करे, पार्टनर का नाम लगाकर या इच्छित व्यक्ति का नाम लगाकर, और तिलक को लगाए, अपना ललाट में तिलक को लगाए। तिलक लगाने के लिए कौन सा उंगली का इस्तेमाल करना पड़ेगा? तिलक लगाने के लिए अनामिका उंगली का इस्तेमाल करना पड़ेगा, छोटे उंगली के बगल में तिलक लगाकर। अभी जब भी आप उस व्यक्ति के सामने जाएंगे, वो व्यक्ति आपका बात मानने के लिए मजबूर हो जाएगा। मंत्र को देखिए, मंत्र मैं बनाया नहीं बनाता, मंत्र है सावर सिद्ध मंत्र, गुरु गोरखनाथ जी का मंत्र है। मंत्र को देखने के बाद यदि आप लोगों को विश्वास होता है इस मंत्र के ऊपर, तो आप लोग इस मंत्र को अप्लाई करने की प्रचेष्टा कर सकते हैं। कोशिश करने से ही आप लोग सफल होंगे, बिना कोशिश किए कभी भी कोई भी व्यक्ति आज तक सफल नहीं हुआ है। आगे आप लोगों का इच्छा, free ऑफ कॉस्ट अगर आप लोगों को कोई भी टोटका, कोई भी अनुष्ठान अगर चाहिए तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को रेगुलर फॉलो कीजिए। आप लोगों को कुछ ना कुछ नया प्रयोग पद्धति देखने के लिए, जानने के लिए और free ऑफ कॉस्ट सीखने के लिए आप लोगों को मिलेगा। ये प्रयोग, ये पद्धति कॉन्टिन्यूअसली चलेगा। मंत्र को भी कम से कम 28 बार रोज जाप करे। अगर किसी का नाम नहीं है तो किसी का नाम बिना लगाए मंत्र को जाप करे। जब आप लोगों को किसी का नाम लगाने का इच्छा है तो आप लोग पर्टिकुलर उस व्यक्ति का नाम लगाकर आप लोग तिलक को सेम प्रोसेस से तिलक को हाथ में, थूक को हाथ में ले, बाएं हाथ में ले और उंगली से तिलक लगाकर चले जाए। ध्यान रखिए, मुंह को अगर धोते हैं तो तिलक भी धुल जाएगा और तिलक का प्रयोग भी नष्ट हो जाएगा। और ये प्रयोग आप मंत्र जाप करने के बाद ही कर सकते हैं। तो उस हिसाब से आप अपना शरीर को देखते हुए, आप अपना दिनचर्या को देखते हुए आप इस प्रयोग को अप्लाई करने के लिए एक बार देखिए, एक बार ट्राई कर सकते हैं। इस प्रयोग से, इस पद्धति से आप अपने पार्टनर को, सामने वाले व्यक्ति को, अपने बॉस को, जहाँ पे काम करते हैं, ठीक है, उस जगह में हर व्यक्ति को सम्मोहित, मोह, मोहित कर सकते हैं। अगर पर्टिकुलर कोई एक व्यक्ति नहीं है, सर्वजन के लिए प्रयोग करते हैं तो दो जगह में सर्वजन का उल्लेख करें और तिलक लगाकर आगे बढ़े। आशा करता हूँ गोरखनाथ जी का बताया हुआ ये सुंदर चमत्कारी मंत्र प्रयोग से आप सभी लोगों का मनोकामना पूर्ण होगा। लगातार प्रयोग को करते जाइए जब तक मनोकामना पूर्ण ना हो। मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आप लोगों को विधि दिखेगा। एक महीने में 36 अलग-अलग उपाय, वो संपूर्ण free ऑफ कॉस्ट है। थोड़ा मेहनत करें, थोड़ा मेहनत करने के बारे में सोचे और आत्मनिर्भर बने, इससे ही आप लोगों को कामयाबी मिलेगा। इससे ज़्यादा मेरे पास कोई शब्द नहीं है इस वीडियो के बारे में बोलने के लिए। कोई भी पॉइंट, कोई भी छोटा छोटा पॉइंट अगर मेरे से मिस हो जाता है तो जरूर वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए। आज का प्रयोग कैसा लगा वो भी बताइए। मैं बहुत ही जल्दी नया प्रयोग पद्धति लेकर आपसे फिर से मिलूंगा। तब तक मेरे चैनल के बाकी प्रयोग पद्धति को देखिए। हरिओम तत्सत।